हेलो फ्रेंड, आज मैं बताएगी ब्लाउज का बाजू रख के आप Baju Cutting कर सकते हैं। देखिए, बाजू सही रहना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि आर्म होल में झोल आ जाता है, उसके लिए बाजू सही कटिंग करना बहुत ज़रूरी होता है। तो फ्रेंड, बहुत बहुत लोग का बाजू सही नहीं कटिंग हो रहा है, आर्म होल में झोल आ जा रहा है। तो फ्रेंड, मैं उसी पे बताएगी कि आप किस तरह बाजू को कटिंग करिए। फ्रेंड, मैं बहुत सारा बाजू पे वीडियो डाली हूँ, आप उस पर भी जाके देख सकते हैं। फ्रेंड, चलिए मैं बताती हूँ किस तरह कटिंग करना चाहिए। आपको बाजू नहीं कटिंग करने आ रहा है, इस तरह आपको कपड़े को उल्टा कर लेने का, बाजू को इस तरह आपको उल्टा कर लेने का है। सबसे पहले इसको ये देखिए यहाँ पे पकड़ के कि इस तरह आप लाइनिंग इस तरह कर दिए। आप आप ये उंगली का एक बोट लेने का, एक बोट इस तरह यहाँ पे बढ़ा लेने का है। देखिए यहाँ पे बढ़ा लेने का है क्योंकि ये सिलाई में जाएगा। अगर आपको लंबाई ज़्यादा चाहिए तो आपको दो उंगली कितना बढ़ा लेने का, आपको इसी तरह बढ़ा लेने का है। तो देखिए यहाँ पे लाइनिंग मैं कर दी हूँ, एक उंगली कितना बढ़ाई हूँ और यहाँ पे यहाँ पे जो सिलाई में जाएगा, इधर सिलाई में जाएगा तो एडजस्ट हो जाएगा। अभी हम आते हैं, ये देखिए इसको इस तरह खींच के देख लेंगे। इस तरह पेपर आप खींच के नहीं देख पाएंगे क्योंकि वो कड़क होता, फट जाता, कपड़ा लूज होता है। तो आप इस तरह खींच के चेक कर लेने का आपको कहाँ तक बाजू आ रहा है। तो देखिए मैं खींच के लेगी तो देखिए यहाँ से और यहाँ तक आ रहा है, देखिए यहाँ तक आ रहा है, तो मैं यहाँ पे ले ली हूँ। और अभी क्या देखने का है, ये देखिए ये जो होता है अपने ही ब्लाउज का जो आपका परफेक्ट आता है उसी से आपको चेक कर लेने का है कहाँ तक आ रहा है। देखिए यहाँ तक आ रहा है, यहाँ पे भी आपको एक उंगली कितना बढ़ा देने का है। ये देखिए यहाँ पे भी आपको एक उंगली कितना बढ़ा देने का, इधर परफेक्ट आ रहा है, इधर भी परफेक्ट आ रहा है। तो आप एक एक उंगली कितना आप बढ़ा देंगी तो इससे क्या जो सिलाई में जा रहा है उसमें एडजस्ट हो जाएगा। फिर उसके बाद में आपको क्या देखने का है, देखिए बाजू का फिटिंग देखने का है, ये जो मोहड़ी होती है बाजू का, इस तरह ये देखिए इस तरह देख लेने का है कहाँ तक सिला हुआ आ रहा है। तो आप कभी भी इस तरह मेजरमेंट लेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कहाँ तक आ रहा है। देखिए यहाँ पे आ गया, खींच के मैं ली, ये देखिए यहाँ तक आया। अभी ये देखिए फ्रेंड, ये ज़्यादा नीचे आया, ये ज़्यादा ऊपर आया है। अभी उसमें क्या समझने का है आपको, अगर आपका बाजू ज़्यादा चौड़ा मोटा है तो आपको हल्का सा यहाँ पे सेम टू सेम इतने ही पे रख लेने का है। देखिए इस तरह रख लेने का है। उसके बाद में आपको यहाँ पे देखिए यहाँ पे मिला लेने का है। देखिए इस तरह मिला लेने का है। देखिए मैं आपको पट्टी से बता रही हूँ, एक इंची पे इस तरह सीधाई मैं ले ली। अगर आपका ज़्यादा जाड़ा है, यहाँ पे क्रॉस में नहीं है, तो आप इस तरह लाइनिंग कर लेने का, ये उतना ही रखने का है। देखिए यहाँ तक उतना ही रखने का है। उसके बाद में ये देखिए ये जिसका सीधाई यहाँ पे आ रहा है, ये नौ इंच पे आ जा रहा है। तो अभी देखिए फ्रेंड, इस तरह जब भी हम लोग यहाँ पे इस तरह उठा रहे हैं कपड़े को, देखिए लाइनिंग इस तरह कर रहे हैं, ये देखिए, ये देखिए यहाँ से धीरे धीरे ऊपर की तरफ जाने का है आपको, यहाँ से धीरे धीरे इस तरह ऊपर जाने का है। देखिए फ्रेंड, यहाँ तक आपको ज़्यादा ऊपर नहीं जाने का है। जब भी हम लोग आधे पे पहुँचते हैं यहाँ पे धीरे धीरे इस तरह ऊपर कर लेने का है। देखिए आपको नहीं मालूम पड़ रहा, आप अगर इस तरह बाजू बना रहे हैं तो ये देखिए फ्रेंड, ये देखिए परफेक्ट ये बीचों बीच पे आ गया है। ये देखिए, ये देखिए मैं यहाँ से गोलाई ली हूँ ऊपर की तरफ, आधे पे नौ इंच का था, साढ़े चार इंच पे मैं ऊपर की तरफ गोलाई ली हूँ, साढ़े चार इंच के नीचे से इसको उठा के इस तरह धीरे धीरे ली हूँ। तो आपको इस तरह ध्यान देने का है, जब भी आप बीच पे पहुँच रहे हैं तो बीच से आपको इस तरह धीरे धीरे ऊपर के साइड में इस तरह, ये देखिए इस तरह आपको घुमा देने का, तो इस तरह आपका बाजू बन के तैयार हो जाएगा। अभी इधर आपको आधा इंची यहाँ पे कमी करने का है, क्योंकि ये आगे साइड जॉइंट करने का। तो इस तरह आप एक बोर्ड रख के इस तरह, ये देखिए एक बोर्ड रखने का, डेढ़ से दो इंची छोड़ देने का। ये देखिए इस तरह, इस तरह आप Baju Cutting करिए, आपको ये कभी बाजू नहीं बिगड़ेगा, आपके बाजू में कभी गड़बड़ी नहीं आएगा, आपका झोल नहीं आएगा, क्योंकि आप जब इस तरह लाइनिंग ले ले रहे हैं, एक लाइन इस तरह बना ले रहे हैं, दूसरा लाइन ये है, उसके बाद में आपको यहाँ से डेढ़ से दो इंची, डेढ़ इंच के ज़रूर से ज़रूरी आपका डेढ़ इंच का दूरी रहना चाहिए। उसके बाद में आधा इंच इस तरह आप निकालेंगे, इस तरह कटिंग कर देने का, ये आगे साइड जॉइंट होता है। दूसरी बात, आप जब भी ये जो लाइनिंग आपको मैं बताई हूँ, यहाँ पे बीचों बीच में ये लाइनिंग दी हूँ, जब भी आप ये उसको अब बाजू बना रहे हैं इस तरह, तो जब भी यहाँ पे बीचों बीच पे पहुँचते हैं, देखिए इस तरह, तभी आपको मुड़ा देने का, तभी आपको इस तरह ये इस तरह आपको बनाने का है। ये देखिए आपको इस तरह बनाने का है, और एक हाथ जब भी ऊपर की तरफ चलता तो इस तरह रहना चाहिए और दूसरा इस तरफ आना चाहिए, तभी आपका बाजू परफेक्ट बैठेगा। आपको पेपर ले लेने का, आपको बार बार इस तरह, आपको बार बार इस तरह प्रैक्टिस करने का है। देखिए इसको इस बाजू और दूसरा इस, इसको मैं कटिंग कर देगी। देखिए ये देखिए फ्रेंड, इस तरह परफेक्ट कटिंग हो गया बाजू। ये देखिए इस तरह आधा इंची इसको कटिंग कर देने का है। जब लाइनिंग कर लेने का है, देखिए इस तरह लाइनिंग कर लेने का है। ये आगे की साइड जॉइंट रहेगा, ये देखिए ये आगे की साइड जॉइंट रहता है। आपको बीचों बीच में ये चाहिए तो इस तरह आप कट मार लेने का, देखिए इस तरह कट मार देने का है। आप यहाँ पे भी कट मार सकते हैं, देखिए इस तरह। तो फ्रेंड जब भी आपका एक बाजू का गोलाई नहीं बन रहा है, आपको बार बार पेपर पे प्रैक्टिस करने का है और प्रैक्टिस करते रहिए। तो फ्रेंड आपके समझ में आया होगा किस तरह मैं Baju Cutting करने के एकदम सिंपल और सरल तरीके से आपको बताई।